सो हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. Central Bank of India sub staff 2024 की नई वैकेंसी आ गई है। बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि इसका एग्जाम जून के महीने में लिया जाएगा, जुलाई के महीने में लिया जाएगा, लेकिन इसका एग्जाम आप लोग का अगस्त के महीने में लिया जाएगा। अगस्त के महीने में किस दिन लिया जाएगा ये भी आप लोग को बताएंगे। लेकिन वो कैंडिडेट जो अभी तक इसका फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं, जल्दी से जाइए अप्लाई कर लीजिए, अभी भी आप लोग का समय है। तैयारी करने के लिए सिर्फ आप लोग के पास एक महीने का समय है। एक अच्छी रणनीति आप लोग के पास शेयर करूंगा, कौन कौन से टॉपिक से ज़्यादा आप लोग का क्वेश्चन आते हैं, कहाँ से आप लोग को पढ़ना चाहिए। चार सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, शायद आप लोग को पता होगा। जनरल अवेयरनेस हो गया, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, इंग्लिश हो गया। इंग्लिश से आप लोग के दस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, बाकी तीनों सब्जेक्ट से आप लोग के बीस बीस नंबर के क्वेश्चन आएंगे। सबसे ज़्यादा जो फोकस आप लोग को करना है वो है आप लोग का जनरल अवेयरनेस और मैथ के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करना है। ज़्यादा कहीं नहीं पढ़ना है। एट लेवल के क्वेश्चन आएंगे, एट स्टैंडर्ड का, तो ज़्यादा आप लोग को ऊपर नहीं भागना है, ठीक है। इतना ही लेवल तक आप लोग को पढ़ना है, ज़्यादा ग्रंथ पढ़ने की जरूरत नहीं है। जनरल अवेयरनेस में आप लोग का करंट अफेयर्स से दो से तीन क्वेश्चन आप लोग के आ जाएंगे, तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आते हैं। भारत की मिट्टियाँ, यहाँ आप लोग को टॉपिक बनाते चलिएगा, यहाँ से आप लोग के क्वेश्चन आएंगे। कला, नृत्य, रक्षा, युद्ध, पड़ोसी, जो भारत के पड़ोसी आसपास देश हैं, यहाँ से क्वेश्चन आएंगे। रक्षा युद्ध जो होते हैं ना, युद्धाभ्यास, यहाँ से भी आप लोगों के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नदी, पुरस्कार हो गया, लेखक, पुरस्कार और लेखक, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से आप लोग के एक क्वेश्चन पक्का कर लीजिए। पहाड़, महत्वपूर्ण खोज, और ध्यान दीजिएगा बायोलॉजी के अंदर आप लोग का बैक्टीरिया, वायरस से जो रोग होते हैं, यहाँ से आप लोग के क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन आप लोग का यहाँ से भी आएगा, ठीक है। सी पोर्ट यानी कि बंदरगाह से क्वेश्चन आएंगे। राज्य राजधानी से एक क्वेश्चन आप लोग का पक्का है। मुद्रा जो करेंसी होता है, यहाँ से आप लोग का क्वेश्चन आएगा। फुल फॉर्म से भी आप लोग का एक क्वेश्चन पक्का है। आगे बात करें तो आप लोग के स्वतंत्रता आंदोलन से क्वेश्चन आते हैं और खेल से आप लोग का क्वेश्चन आता है, जैसे नंबर ऑफ प्लेयर्स हो गया, खेल विजेता जो क्वेश्चन होते हैं, यहाँ से आप लोग के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और जो नॉर्मल जीके के क्वेश्चन है, जैसे कि आप लोग का हो गया राष्ट्रीय पक्षी, जानवर, फूल, फूल, झंडा, ये सब जो गाना ये सब है, इससे आप लोग के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये आप लोग के नॉर्मल जीके के क्वेश्चन है, यहाँ से आप लोग के आएंगे। और हल्का सा आप लोग के करंट अफेयर्स और पॉलिटी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये आप लोग के जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन आप लोग को बता दिए, यहाँ से आप लोग के आते हैं, इसको आप लोग नोट करते चलिएगा। मैथ का हल्का सा आपको बताते हैं, सिंप्लीफिकेशन से क्वेश्चन आएगा, ratio and proportional, linear equation and polynomial से आप लोग का आएगा, ट्रिग्नोमेट्री से दो क्वेश्चन, मेंसुरेशन से एक नंबर आप लोग का पक्का है यहाँ से, जियोमेट्री से आप लोग का आएगा, मीडियन मोड एवरेज से एक क्वेश्चन आप लोग का पक्का है, सिंपल इंटरेस्ट से आप लोग का आएगा, प्रॉफिट एंड लॉस परसेंटेज से दो question, work time, speed and distance और अलजेब्रा के भी क्वेश्चन आप लोग के पूछे जाते हैं कभी कभार, ठीक है। तो ये आप लोग नोट करते चलिएगा। सबसे पहले आप लोग syllabus को नोट कीजिए, उसके बाद टॉपिक वाइज क्वेश्चन को सॉल्व करते चलिए, उसके बाद आप लोग Practice Set लगाइए। चैनल पर डेली Practice Set ला रहे हैं आज से, ठीक है, तो इसी प्रकार से लगाते चलिएगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इंग्लिश और रीजनिंग में क्या पढ़ना है, तो देखिए इंग्लिश के क्वेश्चन बहुत ही आसान आएंगे। यहाँ से आप लोग के 10 नंबर में आप लोग को पाँच प्लस आठ प्लस आप लोग पाँच से आठ क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर लीजिएगा, या यकीन आप लोग को दिलाते हैं अगर हल्का सा भी पढ़े होंगे तो। नॉन प्रोनाउन से क्वेश्चन आएंगे और हल्का फुल्का एकदम लो स्टैंडर्ड लेवल के आप लोग के वन वर्ड के क्वेश्चन, एंटोनिम, सिनोनिम्स, ये सब आप लोग के क्वेश्चन आएंगे। ज़्यादा कुछ टफ क्वेश्चन नहीं आने वाला है। इंग्लिश पर आप लोग को फोकस नहीं करना है, हल्का फुल्का बस आप लोग को उसका तैयारी करना है, ठीक है। बाकी आप लोग का जो रीजनिंग हो गया, अगर कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते होंगे तो आप लोग रीजनिंग आसानी से सॉल्व कर लीजिएगा, रीजनिंग का भी आप लोग को टेंशन नहीं लेना है। मेन जो आप लोग का दो सब्जेक्ट पर आप लोग को टारगेट करना है वो है आप लोग को जनरल अवेयरनेस और मैथ के ऊपर, ठीक है। तो आप लोग एक सेंट्रल बैंक में अच्छा गवर्नमेंट जॉब पा लीजिएगा, एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है आप लोग के लिए। बहुत कम समय में आप लोग का एग्जाम बचा हुआ है, ठीक है। पहले नोट करते चलिएगा, उसके बाद आप लोग Practice Set लगाइएगा, ठीक है। तो आप लोग Practice Set लगाइए। चलिए आज का पहला क्वेश्चन से शुरू करते हैं। डेली इसी टाइप से लगाते चलना है, आसान क्वेश्चन का लेवल है। पहला क्वेश्चन से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए कितना आसान क्वेश्चन है। ऋग्वैदिक काल में तीनों में से कौन से देवता विशेष रूप से महत्वपूर्ण थे? ऋग्वैदिक काल में कौन से देवता की पूजा की जाती थी? ऑप्शन देखते ही आप लोग को आंसर पता चल जाना चाहिए। राइट आंसर तुरंत से टिक कीजिए, ज़्यादा समय नहीं लेना है। देखिए ऋग्वैदिक काल में तीन भगवान की पूजा की जाती थी, पहला अग्नि, दूसरा इंद्र और तीसरा सोम, यानी कि भगवान शिव की पूजा। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? सेकेंड ऑप्शन, अग्नि, इंद्र और सोम। अगर आप लोग को एक एक ऑप्शन भी करके देता है तो आप लोग को टिक लगा देना है, तो ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है। सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते चलिए। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, अजंता के चित्र किस धर्म से संबंधित है? To which region do Ajanta paintings belong? किस धर्म से अजंता का चित्र संबंधित है? जैन धर्म, सनातन धर्म, बौद्ध धर्म या फिर ईसाई धर्म? राइट आंसर टिक कीजिए। अजंता के जो चित्र है ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। राइट आंसर इसका हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। जो पढ़े हैं उनके लिए आसान है, जो नहीं पढ़े हैं उनके लिए यही क्वेश्चन टफ है। राइट आंसर हो जाएगा इसका थर्ड ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? When was the Indian National Congress established? सभी को पता होगा। राइट आंसर हो जाएगा इसका अठारह सौ पचासी में। अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर, ललित कला अकादमी यानी कि राष्ट्रीय कला अकादमी, नेशनल एकेडमी ऑफ आर्ट्स, ये कहाँ पे लोकेटेड है आपको बताना है। पटना, जयपुर, दिल्ली या फिर हैदराबाद। आप लोगों को पिक्चर में देखा होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? जो ललित कला अकादमी है यानी कि नेशनल एकेडमी ऑफ आर्ट्स, ये रविंद्र भवन दिल्ली में स्थित है, जिसमें तीन मेन एकेडमी है, संगीत नाट्य एकेडमी, ललित कला एकेडमी और साहित्य अकादमी यानी कि साहित्य एकेडमी। राइट आंसर इसका हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी स्थल वर्तमान में पाकिस्तान में है? कालीबंगा, हड़प्पा, आलमगीरपुर या फिर लोथल? जल्दी से राइट आंसर टिक कीजिए। सभी को पता होना चाहिए कि हड़प्पा जो है ये पाकिस्तान में है, बाकी जो कालीबंगा, आलमगीरपुर या फिर लोथल हो गया ये इंडिया में है। राइट आंसर इसका हो जाएगा second option. Question number six देखिए, ऑथर से आप लोग का क्वेश्चन आएगा, रन्स एंड रूइंस के लेखक कौन है? Who is the author of Runs and Ruins? Sunil Gavaskar, Sachin Tendulkar, Kapil Dev या फिर इमरान खान। जितने भी आप लोग के ऑथर्स नेम हैं उनको आप लोग याद कीजिए। राइट आंसर आप लोग को पिक्चर में दिख गया होगा। राइट आंसर हो जाएगा इसका first option Sunil Gavaskar, Runs and Ruins के लेखक हैं। राइट आंसर होगा इसका first option. Question number seven, Manipur की राजधानी क्या है? सभी राज्यों की राजधानी आप लोग को याद होनी चाहिए। सभी देश की राजधानी और करेंसी आप लोग को कंठस्थ होनी चाहिए। यहाँ से आप लोग के क्वेश्चन आएंगे। राइट आंसर टिक कीजिए। मणिपुर की जो राजधानी है ये है इम्फाल। ईटानगर किसकी है? अरुणाचल प्रदेश की। कोहिमा नागालैंड की और दिसपुर जो है ये असम की राजधानी है। याद रखिएगा, सारा जितने भी राज्य हैं राजधानी उसको याद कीजिए। क्वेश्चन नंबर एट, किस देश को the land of the midnight sun के नाम से जाना जाता है? Which country is known as the land of the midnight sun? Top thirty question है, ट्वेंटी फाइव प्लस का टारगेट है। राइट आंसर जल्दी से बताइए क्या हुआ? नॉर्वे, बेल्जियम, चीन या फिर जापान? किस देश को the land of the midnight sun के नाम से जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा इसका फर्स्ट ऑप्शन नॉर्वे, नॉर्वे देश को जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय यानी कि म्यूजियम ये किस स्टेट में है? कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु या फिर दिल्ली? राइट आंसर हो जाएगा इसका भारत का जो सबसे बड़ा संग्रहालय है म्यूजियम ये कोलकाता में है, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में। फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टेन, बताइए अभी हाल ही में 2024 में किसे लता मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन देखकर बताइए। जितने भी इस साल के करंट अफेयर्स है यही आप लोग के क्वेश्चन आएंगे, जो मेन मेन करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है आप लोग के जनवरी से लेकर सितंबर महीने तक के, यही क्वेश्चन आप लोग के आने वाले हैं। पूरा आप लोग का एक एक करके ऐसे कराएंगे। राइट आंसर हो जाएगा अमिताभ बच्चन, फोर ऑप्शन। अमिताभ बच्चन जी को लता मंगेशकर पुरस्कार 2024 में सम्मानित किया गया लता मंगेशकर पुरस्कार से। ठीक है, फोर ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। Question number eleven, anti radiation missile, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रुद्रम सेकेंड का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ पे किया गया है, किस स्टेट में? तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल या फिर उड़ीसा? राइट आंसर हो जाएगा इसका anti radiation missile Rudram second का सफलतापूर्वक सक्सेसफुली जो टेस्ट किया गया है ये उड़ीसा राज्य में। राइट आंसर हो जाएगा इसका फोर ऑप्शन। यहाँ पर आप लोग पिक्चर भी देख सकते हैं, फोर ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, चलिए बताइए हाल ही में आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? नए मुख्यमंत्री बहुत सारे बने हुए हैं, याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन आ सकता है।
देखिए, पुष्कर सिंह ये कहाँ के मुख्यमंत्री हैं? ये उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं। चंद्रबाबू नायडू ये आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। मोहन चरण माझी ये कहाँ के हैं? ये उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं, याद रखिएगा। प्रेमा खांडू कहाँ के हैं? ये अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? चंद्रबाबू नायडू। राइट आंसर हो जाएगा इसका सेकेंड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, कालबेलिया लोक नृत्य ये निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? जो लोक नृत्य है कालबेलिया, ये किस राज्य का लोक नृत्य है आप लोग को बताना है। जितने भी लोक नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है, याद कीजिए। महाराष्ट्र, केरल, राजस्थान या फिर गुजरात। तो ये राजस्थान का है, शायद पता होगा। राइट आंसर हो जाएगा इसका third option. Question number fourteen देखिए, ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? साइना नेहवाल, मैरी कॉम, पीवी सिंधु या फिर कर्णम मल्लेश्वरी। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय जो महिला है ये है कर्णम मल्लेश्वरी जी। राइट आंसर हो जाएगा इसका फोर ऑप्शन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारत में एसबीआई का मुख्यालय आप लोग को बताना है कहाँ पे है। बैंक की भर्ती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग का केवल बैंक का ही क्वेश्चन आएगा। कई सारे यूट्यूबर देखते हैं बैंक के बहुत सारे क्वेश्चन Practice Set लाते हैं, तो ये आप लोग की गलती नहीं करनी है। जितना आप लोग को बताया है जनरल में आप लोग का सारा क्वेश्चन वहीं से आप लोग का आएगा, जो कि आप लोग को पहले बताए हैं। सारा चीज़ आप लोग रिवाइज करते चलिए जैसे आप लोग को बताए हैं। थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, दिल्ली में एसबीआई का हेडक्वार्टर है। भारत में जो एसबीआई का हेडक्वार्टर है ये दिल्ली में है। Third option right answer. Question number sixteen देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ पे है आप लोग को बताना है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ग्रुप डी लेवल के जितने भी क्वेश्चन है आप लोग को वही करा रहे हैं। राइट आंसर इसका हो जाएगा फोर ऑप्शन काठमांडू। काठमांडू नेपाल की राजधानी है, जहाँ पे सार्क का हेडक्वार्टर है। देखिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा four option. Question number seventeen, Hariprasad Chaurasia का संबंध किस संगीत वाद्य यंत्र से है? वाद्य यंत्र से संबंधित जो व्यक्ति हैं, ये आप लोग का मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से आप लोग के क्वेश्चन आएंगे, आप लोग को टॉपिक वाइज कराएंगे। राइट आंसर इसका हो जाएगा हरिप्रसाद चौरसिया जी का संबंध है बांसुरी से। राइट आंसर इसका हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, याद करते चलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन है, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? When is world ozone day celebrated? इक्कीस अप्रैल को, सोलह सितंबर, पच्चीस सितंबर या फिर पाँच जून। राइट आंसर हो जाएगा इसका ओजोन दिवस मनाया जाता है, ये सोलह सितंबर को मनाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा इसका सेकेंड ऑप्शन. क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, टिहरी बांध किस नदी पर बना है? बांध से रिलेटेड क्वेश्चन, नदी से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग के आएंगे, याद कीजिएगा। Tehri dam is built on when river, कौन से रिवर पर टिहरी बांध जो है लोकेटेड है?
यहाँ पर ऑप्शन देखिए, राइट आंसर टिक कीजिए। राइट आंसर हो जाएगा भागीरथी। भागीरथी नदी पर जो टिहरी बांध है ये लोकेटेड है। फोर ऑप्शन इसका राइट आंसर। ये भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध है जो भागीरथी नदी पर सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कौन है? Who is the present governor of RBI? देखिए कितना आसान क्वेश्चन है, राइट आंसर जल्दी से टिक कीजिए। आरबीआई के वर्तमान में जो गवर्नर कौन है, तो ये है शक्तिकांत दास जी। राइट आंसर हो जाएगा इसका सेकेंड ऑप्शन। यहाँ पे देखिए State Bank of India SBI का ये लोगो है। आप लोग हैरान हो जाइएगा, एक बार ऐसा क्वेश्चन दिया था, इस प्रकार का लोगो दिया था और पूछा था कि ये लोगो कौन से बैंक का है। देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया था, कितना आसान क्वेश्चन था, एसबीआई राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, सौ रुपये के नोट किसके द्वारा हस्ताक्षरित होता है? कौन साइन करता है सौ रुपये के नोट पर? पहले आप लोग को शायद कराए हैं, राइट आंसर जल्दी से बताइए। आरबीआई के गवर्नर करते हैं, सौ रुपये के नोट पर जो साइन करते हैं आरबीआई के गवर्नर करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए, दुनिया में किस देश में सबसे अधिक शाखाएं हैं? बैंक की शाखाएं सबसे ज़्यादा किस देश में, ब्रांचेज जो है बैंक के, ये कौन से देश में सबसे ज़्यादा है बताइए। सारा क्वेश्चन जल्दी जल्दी करा रहे हैं, आसान क्वेश्चन है, ज़्यादा आपको टाइम नहीं लेना चाहिए। थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग के इंडिया में सबसे ज़्यादा बैंक की जो ब्रांचेज हैं, राइट आंसर थर्ड ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई के वर्तमान अध्यक्ष अभी कौन है? ऑप्शन देकर बताइए। ये भी क्वेश्चन आप लोगों को कराए थे, बीच में वैकेंसी पोस्टपोन्ड हो गई तो हमको तैयारी रोकना पड़ गया। राइट आंसर हो जाएगा इसका फोर ऑप्शन, दिनेश कुमार खरा। दिनेश कुमार जी जो हैं भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई के अभी वर्तमान में अध्यक्ष हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, किस संविधान संशोधन के अनुसार लोकसभा का कार्यकाल जो है छः वर्ष किया गया है? पहले कितना था? पाँच वर्ष था, उसके बाद छः वर्ष किया गया। कौन से संविधान के संशोधन में? बयालीसवां, चौवालीसवां, छियालीसवां या फिर अड़तालीसवां? ऑप्शन कौन सा इसका राइट आंसर होगा? राइट आंसर इसका हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, बयालीसवां संशोधन। संविधान के बयालीसवें संशोधन में जो लोकसभा का कार्यकाल है ये छः वर्ष, मतलब पाँच से एक वर्ष बढ़ा दिया गया है, छः वर्ष कर दिया गया है। राइट आंसर इसका हो जाएगा फर्स्ट, फर्स्ट ऑप्शन। अब की बार आप लोग का फाइनल एग्जाम होने वाला है, ये तो आप लोग को पहले ही बता दिए थे कि आप लोग का एग्जाम पोस्टपोन्ड हुआ है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप लोग का फी रिफंड होगा, बल्कि इस एग्जाम को फिर से बाद में लिया जाएगा। वही हुआ, आप लोग देख सकते हैं। इसका जो एग्जाम है अभी जून चल रहा है, जुलाई भर आप लोग का टाइम है, अगस्त के पहले ही वीक से आप लोग का शुरू हो जाएगा, समझ जाइए। जुलाई भर आप लोग का एक महीना का टाइम है, एक महीना जमकर तैयारी कीजिए, एक बेहतरीन जॉब आप लोग के हाथ में आ जाएगा। ठीक है, मैथ का तैयारी आप लोग अच्छे से कीजिएगा, जनरल भी आप लोग टॉपिक वाइज कीजिए और Practice Set लगाना नहीं भूलना है, डेली Practice Set लगाना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, मानव विकास सूचकांक यानी कि एच डी आई ये किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? ऑप्शन देखिए, राइट आंसर टिक कीजिए।
मानव विकास सूचकांक यानी कि एच डी I, ये किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? ये किया जाता है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा। राइट आंसर इसका हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन। याद करते चलिएगा। पांच क्वेश्चन और है, टॉप पांच क्वेश्चन देखकर जाइएगा और कमेंट में बताइएगा कितना क्वेश्चन आप लोग सही कर पा रहे हैं, ताकि हमको भी पता चले आप लोग की तैयारी कैसी है। Question number twenty six, question number twenty six बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये कहाँ पे है? अभी हाल ही में चर्चा में भी है कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। पता होगा रजत पुरस्कार मिला है कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये कहाँ पे है? तो ये कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में है। सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए, कार्नालाइट ये किस धातु का अयस्क है? कार्नालाइट, कार्नालाइट जो है ये किसका ओर है आप लोग को बताना है। Carnallite is an ore of which metal? Beryllium, calcium, magnesium या फिर एल्यूमिनियम। कार्नालाइट जो है ये मैग्नीशियम का अयस्क है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, कार्नालाइट पूछा गया है, वहीं पे क्रायोलाइट पूछा जाएगा तो ये किसका हो जाएगा? एल्यूमिनियम का, याद रखिएगा। Twenty eight number question, Indira Gandhi वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान ये निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या फिर केरला में। कौन से राज्य में है इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य यानी कि इंदिरा गांधी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये किस राज्य में है? तो ये है तमिलनाडु में। थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन ये किस वर्ष किया गया और इसकी अध्यक्षता किसने की? यहाँ पर देखिए दो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ये किस वर्ष में किया गया और इसकी अध्यक्षता किसने की। एक भी क्वेश्चन आप लोग का आ सकता है, हो सकता है कि दोनों क्वेश्चन भी आ जाए, तो आप लोग को दोनों याद रखना है, आपको दोनों करा दे रहे हैं। देखिए कराची अधिवेशन इसकी जो अध्यक्षता किए थे ये सरदार वल्लभ भाई पटेल किए थे। राइट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। देखिए यहाँ पर आप लोग को दिख गया होगा, उन्नीस सौ इकतीस में किए थे Sardar Vallabh Bhai Patel. Third option right answer हो जाएगा। वहीं पे देखिए भारतीय राष्ट्रीय कराची अधिवेशन में जो अध्यक्षता किए थे ये किए थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। वहीं पे भारतीय राष्ट्रीय का जो लाहौर अधिवेशन था ये कौन किए थे? तो जवाहरलाल नेहरू, याद रखिएगा। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन देखिए, हो सकता है आपको थोड़ा बोरिंग लगे, लेकिन ये जो भी आप लोगों को क्वेश्चन बताए बहुत ज़्यादा आप लोग के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थोड़ा सा आप मेहनत कीजिएगा, एक बेहतरीन गवर्नमेंट जॉब आप लोग के हाथ में आ जाएगा। Last question, question number thirty, ये आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी, किस बंदरगाह को नहावा सेवा के नाम से जाना जाता था, जो भारत का सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह है, यानी कि जो सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट है, लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट। पहले इसको नहावा सेवा के नाम से जाना जाता था, इसका नाम चेंज कर दिया गया है, अब इसका नाम हो गया है Jawaharlal Nehru port. Right answer इसका हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। ये आप लोग का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, जितने भी क्वेश्चन आप लोगों का कराए सारा क्वेश्चन आप लोग का इंपॉर्टेंट था।
अब अगर आपने इन सारे क्वेश्चन को अटैम्प्ट किया है तो आप थोड़ा सा और मेहनत करके आप हमें कमेंट के जरिए बताइए कि आप कितना क्वेश्चन सही कर पाएँ। चाहे आप पाँच ही क्वेश्चन, दस ही क्वेश्चन आपको सही कर पा रहे हो, तो आप लोग प्लीज़ आप लोग कमेंट में बताइए कि आपने कितना क्वेश्चन सही किया है, ताकि हमको पता चले। ठीक है, तो ये आप लोग का Central Bank of India sub staff 2024 का मोस्ट इंपोर्टेंट थर्टी क्वेश्चन आप लोगों को कराया जनरल का। इसी प्रकार से क्वेश्चन इस चैनल पर आते रहेंगे। चैनल से जुड़ जाइएगा। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो।